हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। मेरा नाम है दीपक और DK Tech Hindi की इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप इंटरनेट यूज़ करने के लिए एक जीबी वाला पर डे वाला प्लान लेते हैं या फिर डेढ़ जीबी पर डे वाला प्लान लेते हैं, तो दोस्तों हम सभी के साथ ऐसा होता है कि जब हम दो तीन घंटे इंटरनेट यूज़ करते हैं लगातार, तो उसके बाद दोस्तों हमारा डाटा जो है वो ख़त्म हो जाता है। और उसके बाद दोस्तों अगर हम कोई भी वीडियो देखना चाहें या कुछ भी देखना चाहें इंटरनेट पर, तो वहाँ पर दोस्तों कुछ भी नहीं चलता। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी setting जिसके द्वारा दोस्तों अगर आप इस setting को कर लोगे तो उसके बाद दोस्तों आप चाहे कितना भी इंटरनेट यूज़ कर लो, चाहे पूरे दिन यूज़ कर लो, आपका डाटा जो है वो ख़त्म नहीं होने वाला, ना ही एक जीबी ना ही डेढ़ जीबी, उसमें से भी दोस्तों कुछ ना कुछ बच जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये setting आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगी, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिएगा। दोस्तों यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जितने भी लोग हमारी वीडियोज़ यहाँ पर देख रहे हैं इनमें से एक बहुत बड़ा नंबर है जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। तो यार आपके भाई का चैनल है, अगर आपको आपके भाई की वीडियो पसंद आ रही है तो सबसे पहले इस वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम को बाय शुरू करते हैं। दोस्तों अब सबसे पहले हम बात करते हैं उस setting के बारे में जिसके द्वारा दोस्तों आप internet data बचा सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी एप्लीकेशन जो दोस्तों इस काम में आपका बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती है। तो यहाँ पे दोस्तों setting के लिए सबसे ऊपर आपको जाना है अपने फ़ोन की setting में, और setting में जाने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर आपको मिल जाता है अबाउट फ़ोन। तो अबाउट फ़ोन में जाना है और यहाँ पे दोस्तों अगर आपके पास Xiaomi का फ़ोन है तो M I U I version पे आपको सेवन बार टैप करना है, और जिससे दोस्तों आपका जो डेवलपर ऑप्शन है वो यहाँ पे इनेबल हो जाता है। अगर आपके पास किसी और ब्रांड का यहाँ पे फ़ोन है तो आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं कि आप अपने फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन कैसे इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है बैक, और यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन जो आपको मिलता है वो मिलता है एडिशनल setting में। यहाँ पे नीचे आप जाओगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा डेवलपर ऑप्शन। इसमें दोस्तों जाने के बाद नीचे आपको ऐप सेक्शन मिल जाता है, तो उसमें चलते हैं। तो ये है दोस्तों यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन में ऐप सेक्शन, यहाँ पे आपको मिल जाता है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। इसमें आपको जाना है और यहाँ पे कर देना है नो बैकग्राउंड प्रोसेस। या फिर दोस्तों अगर आप कोई एक या दो एप्लीकेशन चलाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं एक प्रोसेस या फिर दो के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं, जितनी भी एप्लीकेशन आप बैकग्राउंड में चलाना चाहते हैं। क्योंकि अगर आप स्टैंडर्ड पे कर देते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपके बैकग्राउंड में बहुत सारी एप्लीकेशन चलती रहती हैं, तो आप जो अपनी लिमिट बना सकते हैं एक या दो, मैं यही कहूँगा एक या दो एप्लीकेशन पे रखें, या फिर दोस्तों आप नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे रखें सिंपली। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लिखा है ये डोंट कीप एक्टिविटीज़, इसे भी दोस्तों आपको यहाँ पे इनेबल कर देना है।
ये setting करने के बाद दोस्तों आपका जो डाटा है वो बहुत हद तक यहाँ पर बच जाएगा। यहाँ पे दोस्तों एक एप्लीकेशन और है जिसे आप इंस्टॉल कर लोगे तो ये भी दोस्तों आपका डाटा बचाने में और भी ज़्यादा हेल्प करेगी। तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए। मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। ये है दोस्तों वो एप्लीकेशन और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलता है। यहाँ पे जो भी परमिशन मांगी जाएंगी यहाँ पे जो भी परमिशन मांगी जाएंगी वो दोस्तों यहाँ पे आपको देनी होंगी। और उसके बाद दोस्तों आप देखते हो यहाँ पे जितनी भी एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल कर रखी हैं उनके आगे यहाँ पर आपको दिख रहा है वाईफाई और यहाँ पर आपके मोबाइल नेटवर्क। आप जो भी चाहते हैं कि जिन एप्लीकेशन को आप चाहते हैं कि ये आपके मोबाइल नेटवर्क से चलें, आपके मोबाइल नेटवर्क का जो डाटा है वो यूज़ करें, तो आप उन्हें जो है यहाँ पे अलाउ कर सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते तो यहाँ से दोस्तों आप उन्हें यहाँ पर डिसेबल कर सकते हैं कि ये आपका Mobile Data जो है वो यूज़ ना करें। क्योंकि दोस्तों आप देखते हो हमारे फ़ोन में ये setting हर किसी एप्लीकेशन पे अलाउ होती है, तो वो सभी एप्लीकेशन जो भी हम इंस्टॉल करते हैं वो हमारे बैकग्राउंड में कुछ ना कुछ डाटा जो है वो यूज़ करती रहती हैं। और इसके द्वारा दोस्तों हम जो है उन एप्लीकेशन को लिमिट कर सकते हैं कि ये एप्लीकेशन हमारे Mobile Data को यूज़ ना करे या फिर हमारे वाईफाई डाटा को यूज़ ना करें। हम वाईफाई डाटा के लिए भी इसे डिसेबल या इनेबल कर सकते हैं और Mobile Data के लिए भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये लिमिट रखनी चाहिए कि आप किस एप्लीकेशन को Mobile Data पे यूज़ करना चाहते हैं और किस एप्लीकेशन को यहाँ पर आप वाईफाई डाटा पे यूज़ करना चाहते हैं। ये setting दोस्तों अगर आपने कर ली इस एप्लीकेशन के द्वारा तो आप दोस्तों एक जी बी डाटा जो है अगर लिमिट होती कि हम अगले दिन भी यूज़ करते हैं तो एक जी बी डाटा आप दो दिन तक भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्तों क्या होगा कि एक जी बी डाटा आपका अगर दो तीन घंटे आप यूज़ कर रहे हैं तब भी दोस्तों ख़त्म नहीं होगा और पूरे दिन भी यूज़ करोगे तब भी ख़त्म नहीं होगा अगर आप इस setting और इस एप्लीकेशन को एक साथ यूज़ करते हो तो। दोस्तों यहाँ पर अगर अब भी आपका कोई भी सवाल सुझाव हो तो मुझे कमेंट्स करके आप बता सकते हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक एक्साइटिंग वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।